गुड मॉर्निंग बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं professor Hare Ram Sinha from University of Delhi. बच्चों, आज के इस क्लास से NTA UGC NET JRF economics December 2023 का जो पेपर है उसका हम डिस्कशन शुरू करने जा रहे हैं। तो बच्चों चलिए चलते हैं स्क्रीन पे, लेकिन उसके पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। बच्चों एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए बच्चों, goal two NTA UGC NET JRF economics जून 2024 के लिए मेरा नया बैच। इस बैच में मैं आपको वीडियो लेक्चर, pdf notes, practice के लिए क्वेश्चन, मॉक टेस्ट एंड सबसे बड़ी बात 24 आवर्स मैं आपके साथ रहता हूं। यानी यदि आप वीडियो देख रहे हैं, क्लासेस ले रहे हैं और उस टाइम आपको किसी तरह का कोई डाउट आता है तो आप इमीडिएटली मुझे फोन कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो है ना कमाल की स्ट्रेटजी बच्चों, आपके साथ हमेशा मेंटर के रूप में मैं रहता हूं। तो बच्चों यदि आपने भी सपना देखा है कि आपको जून 2024 का NTA UGC NET JRF economics qualify करके यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस में प्रोफेसर बनना है या फिर पीएचडी करना है, तो फिर आप देर मत कीजिए, आज ही आप Eco Pathshala का ऐप डाउनलोड करें और लग जाइए अपने सपनों को साकार करने में। और यदि किसी तरह का कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप मुझे डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हैं। तो बच्चों अब चलते हैं स्क्रीन पे। तो बच्चों हम लोग स्क्रीन पे आ चुके हैं और आप जिस तरीके से जानते हैं कि फर्स्ट 50 क्वेश्चन वो पेपर 1 का होता है एंड ECONOMICS का जो क्वेश्चन शुरू होता है क्वेश्चन नंबर 51 से शुरू होता है। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, question number 51, arrange the given school of thought. ये देखिए please, in macro economics in chronological order. अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब क्या है कि आप मतलब हिस्ट्री में सबसे पहले कौन आया, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया, उसके बाद कौन आया। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब यही होता है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो अब यहां पे आप देख सकते हैं कि आपके पास स्कूल ऑफ थॉट है, Keynesian school, new classical, classical, neo Keynesian and monetarist. बड़ा ही सिंपल सा कंसेप्ट है। आप लोग क्लासिकल इकोनॉमिस्ट जानते हैं, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट सबसे पुराना है और ये इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है अप्रोक्सीमेटली 1776 के आसपास। और ये लोग क्या कहते थे क्लासिकल इकोनॉमिस्ट, ये एक्चुअली सप्लाई साइड इकोनॉमिक था। याद है आप लोगों को बच्चों, classical economist was supply side.
सप्लाई साइड इकोनॉमी, ठीक है। उसके बाद आया कीनेसियन इकोनॉमिक्स 1936 या थर्टीज में आप इसको कह सकते हैं। ये डिमांड साइड इकोनॉमी थी, है ना बच्चों, डिमांड साइड, ये डिमांड साइड थी। उसके बाद आया, अ, new classical, sorry neo classical economics. इसके बाद आया कौन सा बच्चों, नियो क्लासिकल। आपके पास सामने दिख रहा है, ये देखिए, पहला, पहला है आपके पास, अ, क्लासिकल इकोनॉमिक्स सी, तो यहाँ पे सी। उसके बाद आया, उसके बाद कौन सा है बच्चों, क्लासिकल के बाद आया कीनेसियन ए, सी के बाद ए। उसके बाद आया कौन, उसके बाद आया आपके पास मॉनेटरिस्ट, मॉनेटरिस्ट आया। उसके बाद आपके पास नियो क्लासिकल आया बी, और उसके बाद आपके पास आया डी। तो आपका आंसर ये है बच्चों, answer is this one. Classical, देखिए please, classical Keynesian, classical Keynesian monetarist, neo classical and फिर नियो कीनेसियन। सबकी आइडियोलॉजी आपको पता होनी चाहिए बच्चों, और सबकी आइडियोलॉजी डिटेल में पढ़ने के लिए आपको मेरा पेड कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 52, क्वेश्चन नंबर 52 देखिए प्लीज, क्वेश्चन नंबर 52 जो है देखिए यहाँ पे, under flexible exchange rate if the current account deficit increases, current account deficit increases and the capital account surplus increases for the economy, then exchange rate पे क्या फर्क पड़ेगा? I repeat again, current account surplus increase होगा। ध्यान सुनिए पहले, करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज हो रहा है, करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज हो रहा है बच्चों, है ना, करंट अकाउंट डेफिसिट इंक्रीज होता है, फिर क्या होगा बच्चों? मतलब आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट से ज्यादा है तो demand for foreign currency increase होगा, है ना बच्चों। एंड दूसरी तरफ कह रहा है बच्चों, देखिए दूसरी तरफ कह रहा है कि कैपिटल अकाउंट सरप्लस इंक्रीज हो रहा है, Capital account surplus increase, यानी आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट ज्यादा आ रहा है, आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट ज्यादा, जब बाहर के लोग आपके यहाँ इन्वेस्ट करने आएँगे तो demand for domestic currency increase होगी। अब देखिए, यदि डिमांड फॉर फॉरेन करेंसी बढ़ता है तो फॉरेन करेंसी अप्रिसिएट होगी, एंड यदि डिमांड फॉर डोमेस्टिक करेंसी बढ़ता है तो डोमेस्टिक करेंसी अप्रिसिएट होगी। ये दोनों एक दूसरे के वो है, अपोजिट चल रहा है। तो जब अपोजिट चल रहा है तो डिपेंड करता है किसकी स्ट्रेंथ कितनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चों, depends upon which one is higher. ये देखिए please, depends upon which one is higher. यदि करंट अकाउंट डेफिसिट ज्यादा होगा तो फॉरेन करेंसी अप्रिसिएट होगी, और यदि कैपिटल अकाउंट सरप्लस ज्यादा होगा तो डोमेस्टिक करेंसी अप्रिसिएट होगी। क्लियर है बच्चों? और उसके अकॉर्डिंगली एक्सचेंज, एक्सचेंज रेट में चेंज माना जाएगा। समझिए, इसके लिए इतना मतलब वो नहीं है, ये आपको प्रॉपर तरीके से एक्सचेंज रेट का सिस्टम पढ़ना पड़ेगा बच्चों। और एक्सचेंज रेट का सिस्टम आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि ECONOMICS में जो आपको नोट्स मिलते हैं, जो वीडियो लेक्चर मिलते हैं, Eco Pathshala से बेहतर कहीं नहीं मिलने वाला। तो फिर आपको मेरे पेड कोर्स को ज्वाइन करना पड़ेगा यदि पूरा डिटेल में इसको पढ़ना है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 53 आपकी स्क्रीन पे बच्चों देखिए प्लीज, क्वेश्चन नंबर 53 क्या है? Consider the following statement about specific factor model of international trade and say which one are correct. अब थोड़ा सा यहाँ पे आपको समझने की जरूरत है। Specific factor, factor specific to export sector in each country gain from trade. ऐसा होता है बच्चों, आ, आपको याद है मैंने आप लोगों को पढ़ाया है अपने पेड कोर्स में कि स्पेसिफिक फैक्टर मॉडल में तीन फैक्टर होते हैं। एक स्पेसिफिक टू से मान लेते हैं कि फूड सेक्टर, दूसरा स्पेसिफिक टू क्लोथ सेक्टर, और तीसरा जो होता है वो मोबाइल होता है। मतलब वो कैपिटल के साथ भी कंबाइन हो जाएगा और लैंड के साथ भी कंबाइन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं factor specific to export sector in each country gain from trade. Definitely ये तो गेन होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि जैसे आपके पास जब एक्सपोर्ट बढ़ता है तो उसकी प्राइसेस बढ़ती है, जैसे मान लेते हैं कि India is labour abundant country and labour is used to produce what, say sugar. Sugar is labour abundant, labour intensive product है और शुगर इंडिया प्रोड्यूस करता था बिफोर ट्रेड, ठीक है। सिमिलरली आप यूएस की ले लीजिए, यूएस में आप से cloth is capital specific country या प्रोडक्ट, और यूएस क्लोथ प्रोडक्ट करता है। तो जब इंडिया एंड यूएस में ट्रेड शुरू होगा तो इंडिया में, तो इंडिया में जो होगा वो शुगर की प्राइस बढ़ेगी। जब ट्रेड ओपन होगा तब इंडिया में शुगर की प्राइस बढ़ेगी और यूएस में, यूएस में क्लोथ की प्राइस बढ़ेगी। तो जो फैक्टर इंडिया में शुगर के लिए स्पेसिफिक है उसका वेलफेयर बढ़ेगा क्योंकि उसका वेज रेट ज्यादा मिलेगा, और यूएस में जो क्लोथ के लिए स्पेसिफिक है उसका वेजेस बढ़ेंगे। तो ये तो बात यहाँ पे सही है, पहला सही है। आगे देखिए, factor specific to import competing sector in each country lose, definitely बात है बच्चों। जो पहले जो जैसे वो, वो फैक्टर जिस प्रोडक्ट को हम इंपोर्ट करते थे उसको, उसको लॉस होगा। क्यों? क्योंकि अब हमें बाहर से, इंडिया के बाहर से कोई भी प्रोडक्ट अब सस्ते में, जो पहले हम इंपोर्ट करते थे महँगे लेवल पे इंपोर्ट करते हैं, अब सस्ते लेवल पे इंपोर्ट होगा। तो ये भी सही है बच्चों, ये भी आपका ए भी सही है, बी भी सही है। Mobile factor that can work either sector may gain from trade, नहीं नहीं, जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। स्पेसिफिक फैक्टर में क्या होता है कि जब ट्रेड ओपन होता है तो जिस, जिस फैक्टर का हमारे यहाँ अबंडेंस है और उसको हम, अ, इंटेंसिवली यूज करते हैं, तो उस केस में क्या होता है, एक सेक्टर एक्सपैंड होता है और दूसरा कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो कॉन्ट्रैक्टिंग सेक्टर से लोगों का, लोगों की जॉब जाएगी, डेफिनेट सी बात है, जाएगी ना। तो उसमें अब वो लोग व्हाट्सअप हो जाएँगे, वो they, they won't get anything, fine. तो ये आपका अभी तक रॉन्ग है। Mobile factor that can work इधर सेक्टर मे लूज फ्रॉम, तो आपका यहाँ पे आप कर सकते हैं ये करेक्ट आंसर है। Mobile factor that can work in इधर sector may lose from the trade. तो सम फैक्टर्स में हो सकता है, तो आपके पास ए बी एंड डी है ऑप्शन आपके पास, A C and D, A C and D, A B and C, A B C D, सारे सही नहीं है बच्चों। यहाँ पे, यहाँ पे ये डी सही नहीं है, may lose from the trade, may gain भी हो सकता है। तो आपके पास यहाँ पे ए बी एंड सी सही है, डी गलत है आपके पास यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक second, mobile factor that can work इधर सेक्टर मे गेन फ्रॉम ट्रेड। तो यहाँ पे A import company lose import company, A and B सही है और यहाँ पे डी सही है। तो ए बी एंड सी ये तीनों से डी सही नहीं है बच्चों। तो ये आपके पास ए बी एंड सी, ये आपके पास थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे। क्लियर है, थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्लीज देखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 54 बहुत ही सिंपल और मैथ का क्वेश्चन है, लेकिन जिन बच्चों ने मैथ नहीं पढ़ा है उनके लिए थोड़ा ये टफ है, लेकिन जिसने उन्हें मैथ पढ़ी है उसके लिए बहुत इजी है। यहाँ पे कह रहा है बच्चों, ये देखिए इसको क्या कहते हैं, ये देखिए, ये देखिए ए ट्रांसपोज बी, यानी पहले ए को ट्रांसपोज कीजिए और फिर बी से मल्टीप्लाई कीजिए। तो ट्रांसपोज का मतलब क्या होता है बच्चों? ट्रांसपोज का मतलब होता है रो, जैसे ये रो है बच्चों, है ना, ये रो, इसको कॉलम में चेंज कर देना है। यानी अब आपके पास ए का ट्रांसपोज पता है क्या होगा बच्चों, 2 3 0 4, ये ए का ट्रांसपोज हो गया। पहले ए आप देख रहे थे, ये था 2 3, अब आपके पास इसका ट्रांसपोज हो गया। अब ट्रांसपोज कर दिया आपने, इनटू बी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 2 0 1 5। आप मल्टीप्लाई इसका तो मैं नहीं सिखाऊँगा, यहाँ पे आपको आता है चीजें, क्योंकि देखिए इसको, इसको पहले इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको जो है इस सबसे मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे, आपको ये करना पड़ेगा खुद, यहाँ हम नहीं बताएँगे आपको। अब देखिए A plus B, A and B को पहले प्लस करिए, ए एंड बी को प्लस कैसे किया जाता है बच्चों, और फिर उसका ट्रांसपोज कीजिए। ये देखिए आपके पास 2 एंड 2 को ऐड कर देना है, 3 एंड 0 को ऐड कर देना है, 0 एंड 1 को ऐड कर देना है, 4 एंड 5 को ऐड कर देना है, और फिर उसका ट्रांसपोज कर दीजिए। जैसे आप ये देख सकते हैं A plus B is equal to 2 plus 2, ठीक है बच्चों, एंड 3 प्लस 0, Zero plus one, zero plus one and four plus five. ठीक है, अब इसको आप देख सकते हैं यहाँ पे four one three and nine, sorry ये हो गया ए प्लस बी। अब इसका ट्रांसपोज कर दीजिए, ट्रांसपोज तो ए ट्रांसपोज हो जाएगा ये क्या, फोर थ्री वन नाइन। ठीक है, अब इसी तरीके से आपको करके यहाँ पे आंसर निकालना है। आप देखिए A transpose B, A transpose B सही है कि नहीं है, ए ट्रांसपोज बी ट्रांसपोज, ये सारा आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको करना है। ठीक है बच्चों, आगे बात करते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शन इन्होंने एक ही दे दिया है, आई थिंक सो। दो ऑप्शन दिया है ए ट्रांसपोज बी और यहाँ पर भी ए ट्रांसपोज बी। अच्छा ठीक है, आपको इसमें से करेक्ट आंसर ढूंढने हैं। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट पेज पे चले बच्चों, नेक्स्ट पेज पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 55। अब ये तो बहुत इजी है, ये तो मैंने आप लोगों को कई बार पढ़ाया है। Repo rate, repo rate is the interest rate at which, repo rate क्या है आपको आना चाहिए चीज, बता सकते हैं रेपो रेट क्या है बच्चों? रेपो रेट पता है क्या है? आप बेसिकली ये एक ऐसा रेट है जिस पे आरबीआई कमर्शियल बैंक को लोन देती है, है ना, रेपो रेट। तो क्या है? Commercial bank borrow from RBI, commercial bank borrow from the commercial bank, commercial bank deposit to the RBI, commercial common people deposit नहीं, ये देखिए प्लीज, इसको आप रेपो रेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? रेपो रेट। ठीक है, इसको आप रेपो रेट बोलते हैं। Commercial bank borrow from commercial bank, इसको छोड़ दीजिए। Commercial bank deposit money to RBI, इसको कहते हैं रिवर्स रेपो, रिवर्स रेपो। ठीक है, and common people deposit money, इसको आप कहते हैं common people deposit money to RBI, ये नहीं पॉसिबल नहीं है चीजें। और यहां देख सकते हैं commercial bank borrow from other commercial bank, ये क्या है? ओवरनाइट इंटरेस्ट होता है, क्योंकि बहुत शॉर्ट टर्म के लिए एक कमर्शियल बैंक दूसरे कमर्शियल बैंक से बोरो करता है। क्लियर है बच्चों? बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन थे, हालांकि पता नहीं आप लोगों को क्या टफ लग रहा था।
नेक्स्ट देखिए बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन आपके पास हाइपोथेसिस टेस्टिंग या टेस्टिंग से है, ये देख सकते हैं आप लोग। यहाँ देखिए कह रहे हैं कि sum of the square of n independent standard normal variate, इसको क्या कहते हैं? बड़ा सिंपल सा है यार, इसको तो काय स्क्वायर कहते हैं। Ratio of standard normal variate to square root to an independent chi square variable, इसको क्या कहते हैं? क्या कहते हैं बच्चों बताइए जल्दी से। टी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। Ratio of two independent chi square variable each divide by their respective degree of freedom, F dist, F distribution. तो आ तो आ तो गया। पहले का कौन है बच्चों? पहले का फोर, पहले का फोर कहाँ पे? ये रहा। पहले का फोर, ए का फोर, बी का वन, ठीक है, थ्री का टू एंड डी का थर्ड। ये आया आपके पास आंसर, ठीक है बच्चों। इस तरह का आंसर आपको समझ में आ गया। और इसको डिटेल में पढ़ना है तो आपको मेरा पेड कोर्स ज्वाइन करना पड़ेगा, और पेड कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप मुझे डायरेक्टली फोन कर सकते हैं, या फिर आप Eco Pathshala का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बच्चों आज के इस क्लास में इतना ही बच्चों। थैंक यू बच्चों, थैंक यू।